नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति।
नमस्कार, श्री कृष्णा श्री राधे। बहुत बहुत स्वागत है सुबह सुबह की पावन वेला आप आपका मनपसंद कार्यक्रम ज्योतिष दिशा सत्य की राह। मैं हूं आपके साथ Acharya Santoshi. आ गए जगाने नींद से भी और अशुभता से भी। आज पूरे दिन का हाल, सबसे सटीक भविष्यवाणी, कैसा बीतेगा आपका दिन, क्या करके घर से निकलें जिससे पूरे दिन सुरक्षित भी रहें और सफलता भी आपके कदम चूमे, अर्थात सक्सेस की। जिनका जन्मदिन आज अर्थात 19 सितंबर को है, ऐसे लोगों का पूरा वर्ष कैसा बीतेगा और क्या उपाय करके पूरे वर्ष को अपने फेवर में कर सकते हैं, भी हम बताएंगे। लेकिन आइए सबसे पहले बता देते हैं आज का पंचांग। आश्विन माह कृष्ण पक्ष चतुर्दशी तिथि, जो कि ग्यारह बजकर बावन मिनट तक अर्थात प्रातःकालीन वेला तक, उसके बाद अमावस्या लग जाएगा, लेकिन आज चतुर्दशी का ही श्राद्ध मनाया जाएगा। चंद्रमा सिंह राशि में है, नक्षत्र पूर्वा रहेगा रात ग्यारह बजे तक। दिनांक 19 सितंबर 2017 दिन मंगलवार। ग्रहों की चर्चा कर लेते हैं। सूर्य कन्या राशि में, बृहस्पति तुला राशि में रहेंगे, शनि वृश्चिकस्थ हैं और केतु मकरस्थ हैं। राहु कर्क में सुशोभित हैं, चंद्रमा बुध शुक्र और मंगल ये सब सिंह राशि में रहेंगे। इन्हीं ग्रहों पे आधारित रहेगा आपके पूरे दिन का हाल और आज पैदा हुए लोगों का वर्षफल। तो चलिए बिना विलंब के शुरुआत करते हैं राशियों के सिलसिले को और खिलाते हैं आपको एक ऐसा फल जिसका नाम है राशिफल। मेष राशि, मेष वालों के लिए सूर्य की स्थिति छठे भाव में गुप्त शत्रुओं पर आपको हावी करेगी। जितने लोग आपके आस्तीन में सांप के रूप में पल रहे थे उन सब की स्थिति अब बुरी होने वाली है। एक महीने आप राजा हैं। प्यार मोहब्बत के मामलों में भी थोड़ी सी आज दिक्कत आ सकती है, थोड़ा सा इधर उधर की बातों के कारण आपका मन खिन्न हो सकता है। स्वास्थ्य पर ध्यान दीजिएगा, पेट से परेशान रहेंगे। शुभ रंग आपके लिए मेष वालों के लिए आज बैगनी, भाग्य प्रतिशत छाछठ। वृषभ राशि, मेहनत बहुत करना पड़ेगा और मेहनत का फल आपको कम मिल पाएगा, जिससे मन आपका उदास हो सकता है। कहीं आपका रुपया पैसा फंसा था तो उसको वापस लाने का प्रयास कर सकते हैं। मकान संबंधी चिंताओं से आप मुक्ति पा सकते हैं। शुभ रंग आपके लिए आज लाल रहेगा और भाग्य प्रतिशत बासठ। मिथुन राशि, परिश्रम का पूरा फल मिलेगा आपको। लंबी यात्रा के संकेत हैं, नया व्यापार आरंभ करने के लिए नींव रख सकते हैं। विद्यार्थियों के लिए थोड़ा सा आज दिन ठीक नहीं है। मिथुन राशि वालों के लिए शुभ रंग आज आपका धानी है और भाग्य प्रतिशत बासठ।
कर्क राशि, मन आज खिन्न रहेगा, उदासीन रहेगा, किसी बात को लेकर के आप चिंतित हो सकते हैं। आ, हो सकता है कि आपके मस्तिष्क में कुछ ऐसी निगेटिविटी आ जाए कि आप किसी से लड़ाई झगड़ा तक कर डालें। धन को लेकर के आज ज़्यादा सोचिएगा मत, नहीं तो मुश्किल में आएंगे। शुभ रंग आपके लिए सफ़ेद, भाग्य प्रतिशत बहत्तर। सिंह राशि, कई प्रकार से आपकी जीत आज सुनिश्चित कर रही है प्रकृति, तो आप अपनी जीत की तरफ कदम दर कदम आगे बढ़ते रहिएगा और हमारा साथ लेते रहिएगा। माता के स्वास्थ्य पर धन खर्च कम हो जाएगा, माँ का आशीर्वाद आपको पूरा मिलेगा। धन वैभव आएगा। राजनीति से जुड़े लोगों के लिए विशेष सफलता का आज दिन है सिंह राशि वालों के लिए। शुभ रंग पीला रहेगा और भाग्य साथ देगा साठ प्रतिशत। कन्या राशि, सूर्य की उपस्थिति आपकी राशि में आ चुकी है। ऐसे में आपके चेहरे पर एक अलग तरह का तेज दिखेगा, पर्सनालिटी आपकी चमकेगी। बाहरी लोगों की मदद से कुछ बहुत बड़ा काम आपका बन जाएगा। दूर देश की यात्रा आपके लिए सुखद और लाभदायक रहेगी। शुभ रंग आपके लिए आज नारंगी और भाग्य प्रतिशत अस्सी। तुला राशि, तुला वालों के लिए बृहस्पति की महान कृपा है, लिहाजा परिवार में चला आ रहा क्लेश और वैमनस्य दूर होने लगा है। निगेटिविटी से आप बाहर आ रहे हैं और कुछ नया करने के लिए विचार कर रहे हैं। वाहन आदि के लिए भी विचार कर सकते हैं। नवरात्रि बिल्कुल सामने है और ऐसे में आप नवरात्रि में आप वाहन ले सकते हैं। शुभ रंग आपके लिए सफ़ेद और भाग्य प्रतिशत अड़सठ। वृश्चिक राशि, शनिदेव आज आप पर मेहरबान रहेंगे। वाणी पर नियंत्रण रखिएगा, शीघ्रता आपके लिए आज घातक है। तुला वालों के लिए, वृश्चिक वालों के लिए शादी वाला मैटर अभी पोस्टपोन्ड कर दें, बेहतर रहेगा। शुभ रंग आपके लिए आसमानी और भाग्य प्रतिशत बहत्तर। धनुराशि, दसम स्थान पर आपके सूर्य की उपस्थिति आपको प्रमोशन के लिए आज लालायित कर देगी। प्रमोशन हो भी सकता है, मिठाई जरूर बांटिएगा। सबको साथ लेकर चलने की कला आपकी आज काम आ रही है। विवेकवान आप बनेंगे, जल्दीबाजी आप नहीं करेंगे, दिन आपका बेहतर जाएगा। शुभ रंग आपके लिए हरा है और भाग्य प्रतिशत पैंसठ। मकर राशि, आशंकाओं से और उलझनों से आप बाहर अपने आप को निकाल लेंगे शाम पाँच बजे तक। इसके बाद का दिन, दिन क्या है, रात है आपके फेवर में। महिला मित्र की मदद से कुछ बहुत बड़ा काम आपका बन जाएगा। दूर देश की यात्रा भी आज आप कर सकते हैं। अष्टम भाव में चंद्रमा बुध शुक्र मंगल की उपस्थिति ये थोड़ी सी दिक्कत कर सकती है पेट वगैरह और स्वास्थ्य को लेकर के, बाकी मामला ठीक रहेगा। मकर वालों के लिए शुभ रंग आज सफेद और भाग्य प्रतिशत पैंसठ। कुंभ राशि, कुंभ राशि वालों के लिए दाम्पत्य जीवन का मैटर आज गड़बड़ है। शादीशुदा जीवन आपका प्रभावित हो सकता है, जिसके कारण आप पति पत्नी में कुछ खटपट की स्थिति बन रही है। कुंभ राशि वालों के लिए आज अपने आप पर नियंत्रण रखने की आवश्यकता है, अपने स्वास्थ्य पर नियंत्रण रखने की आवश्यकता है। आंखों की दिक्कत, जुकाम, बुखार, पेट परेशान कर सकता है। कुंभ के लिए शुभ रंग काला, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन।
अंतिम राशि मीन। मीन राशि वालों के लिए आज पूरे दिन कई प्रकार के सौगात का दिन है। कई तरह से आप इनाम पाएंगे, आपको हर तरह से जय जीत और जय जयकार मिलेगी। पत्नी पति में भी आज मोहब्बत रहेगा। ससुराल पक्ष से कुछ तनातनी हो सकता है, लेकिन आपसी तालमेल आप बिना बना के रखेंगे। प्यार मोहब्बत का मामला आज कुछ आपको उलझा सकता है, परेशान कर सकता है। शुभ रंग मीन वालों के लिए आज के दिन गुलाबी और भाग्य प्रतिशत इकसठ, सिक्सटी वन। चलिए बताते हैं 19 सितंबर को पैदा हुए लोगों के लिए पूरा वर्ष कैसा जाएगा। Happy birthday. आइए जानते हैं। पूरे साल आपके लिए मामला ठीक ठाक है। एवरेज देखा जाए तो 60 का अंक आपको मिल जाएगा एक साल में। कर्कस्थ राहु होने के कारण अचल संपत्तियों के विवाद में आप उलझ सकते हैं। 40-45 साल से ऊपर के लोगों के लिए स्वास्थ्य का कुछ इशू आ सकता है। छोटी मोटी सर्जरी की संभावना बन रही है। मेडिक्लेम पॉलिसी वगैरह लेके रखिएगा जिससे आर्थिक दंड ना पड़े। एक और मामला गड़बड़ हो सकता है, किसी बात को लेकर के आप पर उंगली उठ सकती है, आप पर लांछन लग सकता है। यहां पर आपको संभलने की आवश्यकता और पूरे साल इस चीज को आप ध्यान करके देखिएगा। दो चीजों पर आपको विशेष ध्यान देना है। बड़े बुजुर्गों से सलाह लिए बगैर एक कदम भी आगे ना बढ़ाइएगा, अन्यथा आपको लेने के देने पड़ सकते हैं। और किसी भी प्रकार की शीघ्रता किसी भी कार्य क्षेत्र में आपके लिए मुश्किल का सबब बन सकता है। अपनी निजी बातों को आप साझा ना करिएगा, यह भी आपके लिए नहीं तो घातक रहेगा। उपाय क्या करें, अगर आपका बर्थडे 19 सितंबर को है, हर मंगलवार के दिन 3 बार बजरंग बाण का पाठ करके घर से निकलिएगा और ये पूरे वर्ष करिएगा, जिससे पूरा साल आपका बहुत अच्छा हो। चलते चलते एक बार बहुत बहुत शुभकामनाएं आप सबके लिए अगर आपका बर्थडे आज है। चलिए अब बिना विलंब किए बताते हैं आज का अपना खास भाग्याक्षर। मेष के लिए ता है, वृषभ के लिए डा, मिथुन के लिए का अक्षर, कर के लिए दा, सिंह राशि के लिए ला अक्षर, कन्या के लिए सा, तुला राशि के लिए बा अक्षर, वृश्चिक के लिए ना, धनु राशि के लिए रा अक्षर, मकर के लिए गा, कुंभ राशि के लिए वा अक्षर और मीन के लिए धा। एक सादे चौकोर कागज पर अपनी मून साइन चंद्र राशि, सन साइन नहीं, मून साइन, चंद्रमा जिस राशि में आपकी कुंडली में है वो आपकी राशि होती है। मून साइन के आधार पर इसे आप लिखिए अपनी अपनी राशि के अनुसार और अपनी पॉकेट में रखिए। कल जो दिया था उसे आप दो भागों में करके किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। अब बारी आ गई है आज की खास Success Key का। उल्टे हाथ की छोटी अंगुली से अपने मस्तक को 7 बार स्पर्श करें ओम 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 उच्चारण करें और फिर आप अपने घर से प्रस्थान करें। पूरे दिन आप सुरक्षित रहेंगे और सफलता भी आपके कदम चूमेगी। बारी आ चुकी है अब उस खास मेल के उत्तर की, जो मेल हमने आज सेलेक्ट किया है। ये मेल हमारे पास आया है चंडीगढ़ से सुरभि जगोत्ता की। सुरभि जी कार्यक्रम की प्रशंसा तो की ही है, साथ ही साथ इन्होंने अपने भाई के विषय में पूछना चाहा है। गुरुजी, मुझे अपने भाई के मैरिड लाइफ और उनके करियर के बारे में पूछना है। भाई की डेट ऑफ बर्थ है दो दो चौरासी और समय है रात के बारह पैंतालीस, जीरो जीरो पैंतालीस और प्लेस है चंडीगढ़। सुरभि जी, आपके भाई की कुंडली के हिसाब से करियर और मैरिड लाइफ के बारे में पूछा आपने। तुला लग्न है इनका और लग्न में ही मंगल शनि की उपस्थिति है। मंगल सप्तमेश और शनि इनके पंचमेश हैं। कोर्ट कचहरी के माध्यम से प्रेम विवाह को संपादित करने की तरफ कुंडली इशारा कर रही है। नवमांश कुंडली कुंभ लग्न की है, जहां पर सातवें में शुक्र बैठे हैं और बुध राहु सूर्य इनके पंचम भाव में है। इनकी कुंडली के अनुसार जो हमें दिख पा रहा है, तीन विवाह के योग हैं, अर्थात दाम्पत्य जीवन इनका बिल्कुल भी ठीक नहीं लग रहा है। बृहस्पति की महादशा के मध्य में शनि की अंतर्दशा दिसंबर अट्ठारह तक है। रही बात कैरियर की, कैरियर के लिए आपने जो प्रश्न किया है तो पूरी उम्मीद करिए ये विदेश जा सकते हैं। विदेश के योग इनके जन्मांक में बहुत प्रबल हैं। तुला लग्न है इनकी और मून साइन चंद्र राशि इनकी मकर है। आठवें का राहु भी बहुत अच्छा हम नहीं पाए हैं। आपसे हमने मेल में भी जब रिप्लाई किया था आपको बताने के लिए, तो हमने उसमें लिखा हुआ है कि आप चंडीगढ़ में हमसे मिल सकती हैं। चंडीगढ़, लुधियाना और अमृतसर, तीन शहरों में हम एक साथ रहेंगे। आप किसी भी शहर से हैं, आपके आसपास के कोई भी शहर हो, आप इस कार्यक्रम से जुड़े हैं, आप हमसे जुड़े हैं, आप हमको सब्सक्राइब किए, हमारे चैनल को सराहते हैं, हमारे कार्यक्रम को पसंद करते हैं, तो आप एक बार अपने जन्मांक के साथ जरूर मिल लीजिए। हम एक ही बात कहते हैं कि सबको देखा बार बार, हमको देखिए एक बार। आपके जीवन में ज्योतिष के द्वारा जितना प्रकाश फैल सकता है और जितना प्रकाश फैलना चाहिए, हम कहीं से भी बाकी नहीं लगाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद हमारे कार्यक्रम से जुड़ने के लिए। देखते रहिएगा ज्योतिष दिशा सत्य की राह और सब्सक्राइब करिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को संतोष संतोषी को, जिससे आपको समय समय पर सबसे सटीक, ऑथेंटिक, प्रमाणित जानकारी मिलती रहे। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।
Acharya Santoshi ji के आगामी कार्यक्रम इस प्रकार है। 22 सितंबर जयपुर, 23 और 24 सितंबर इंदौर, 1 और 2 अक्टूबर चंडीगढ़, 3 अक्टूबर लुधियाना, 4 और 5 अक्टूबर अमृतसर, 10 और 11 अक्टूबर अहमदाबाद, 27 और 28 अक्टूबर पटना, 29 और 30 अक्टूबर लखनऊ, 31 अक्टूबर इलाहाबाद, 11 और 12 और 13 नवंबर बेंगलुरु, 25 और 26 और 27 नवंबर नागपुर, 1 और 2 दिसंबर पुणे, 3 और 4 और 5 दिसंबर मुंबई, 15 और 16 और 17 दिसंबर कोलकाता।
अधिक जानकारी व अपॉइंटमेंट के लिए संपर्क करें double nine one zero two nine one eight five zero और double nine double nine zero two four zero double nine.